और आज की इस एपिसोड में विप्रो को डिस्कस करेंगे। विप्रो को लेकर के इंडिविजुअली कुछ न्यूज़ तो नहीं है, लेकिन इस समय टीसीएस ने बेटर नंबर्स डिक्लेयर करें, जिसके बाद एक बड़ी रैली दिखी और चूंकि रैली वाइडली रही, पूरे सेक्टर में रहा, तो इंटरेस्ट रेट के कट होने के एक्सपेक्टेशन को लेकर के ब्रॉडली ये ट्रेंड दिख रहा है। और रिसेंट में हमने विप्रो को 470 के आसपास जो है एवरेज आउट करा था। इस समय मेरी पर्सनल होल्डिंग है और मेरे व्यूज स्ट्रांग हैं और अगेन एक बड़े ब्रेकआउट के लिए स्टॉक दिख रहा है। तो रिसेंट के ट्रेंड और न्यूज को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। इस समय नंबर्स कुछ नए न्यूज नहीं दिख रहे हैं। इसके क्वार्टरली नंबर्स जो नाइनटीन्थ जुलाई को आने हैं उसको लेकर के ही कंपनी ने एक सर्कुलर जारी करा है। उसके अलावे रिसेंट की कुछ भी न्यूज नहीं दिख रही है, सभी पुराने न्यूज हैं, सभी पुराने इस स्टॉक में फिट दिख रहा है। लेकिन टेक्निकल ट्रेंड देखें तो इस स्टॉक का आउट परफॉर्मर रहा है। हमने जैसा कहा सेक्टर भी ट्रेंडिंग है और ऊपर से इस स्टॉक ने अपने सेक्टर को आउट परफॉर्म करा। वॉल्यूम लास्ट ट्रेडिंग सेशन का 2.7 करोड़ का था और यहाँ एक टेक्निकल जो रेजिस्टेंस था नियर अराउंड 445 टू 550, इस लेवल को ब्रेकआउट कर दिया। अब हमारे लिए जो सपोर्ट है वो 522 का होना चाहिए और टारगेट लगभग लगभग 605 टू 620 और दूसरा टारगेट 740। मेरे व्यूज काफी स्ट्रांग हैं।